श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन, जाने बिना न होए परतीती। समवेत समादरणीय सज्जन वृंद, आदरणीय माताओं एवं भक्तिमती बहनों, आप लोगों को ज्ञात कराया गया है कि यहाँ संत मत का सत्संग होगा। संत मत सत्संग के द्वारा ईश्वर भक्ति का प्रचार होता है। ईश्वर भक्ति में तीन बातों की प्रधानता है, स्तुति, प्रार्थना और उपासना। स्तुति कहते हैं यश गान करने को। कितने आदमी कहते हैं कि ईश्वर की स्तुति क्यों की जाए? क्या ईश्वर खुशामदी है कि हम उनका यशगान करें? अपनी खुशामद सुनकर वे हम पर प्रसन्न हो जाएंगे। ईश्वर खुशामदी नहीं है, वे महान उपकारक हैं। आप लोगों ने एक कथा पढ़ी व सुनी होगी। बादशाह शाहजहां के दरबार में अमर सिंह राठौर नामक सेनाध्यक्ष था। वह बहुत अच्छी तरह काम करता था, किंतु शाहजहां की पत्नी चाहती थी कि अपने भाई को सेनाध्यक्ष बनावें। इसके लिए वह बादशाह से कहा करती थी। बादशाह बड़े न्यायप्रिय थे। वे उत्तर देते, जब तक किसी का दोष देखा नहीं जाए तब तक किसी को पदच्युत या बहिष्कृत नहीं करना चाहिए। रानी दोष खोजने लगी ताकि उनको पदच्युत किया जा सके। संजोगवश अमर सिंह का विवाह तय हुआ। वह बादशाह से छुट्टी लेकर घर गया। जितने दिनों की छुट्टी लेकर वह गया था, घर में उससे अधिक दिन लग गए। रानी ने बादशाह से कहा, देखिए, आपने उसे इतने दिनों की छुट्टी दी और इतने अधिक समय हो गए हैं, अभी तक आया नहीं है। उसने आपकी अवहेलना की है। इससे बड़ा और अपराध क्या हो सकता है? बादशाह ने कहा, पहले जुर्माना होता है, जब जुर्माना दाखिल नहीं किया जाए तब उसे पदच्युत किया जा सकता है। उसकी पत्नी ने कहा, कुछ इस तरह का जुर्माना कीजिए जो वह दे न सके। जब वह तेरह दिन देर से दरबार में आया तो बादशाह ने कहा, पहले तेरह लाख रुपये दाखिल करो, तब तुम अपनी नौकरी करो, अन्यथा तुम्हें सेनाध्यक्ष पद से हटाया जाता है। नौजवान तो था ही, तैश में आ गया। म्यान से तलवार निकालकर वह शाहजहां पर वार करना चाहा।
बादशाह पीछे के रास्ते से निकल गए और बादशाह की सेना इस पर टूट पड़ी। जहाँ तक इससे हुआ युद्ध किया और अंत में आगरे के किले के ऊपर घोड़ा पर चढ़कर नीचे कूद गया। घोड़ा तो मर गया, लेकिन अमर सिंह अमर रहा। अभी भी आगरे किले के आगे लकड़ी का घोड़ा बना हुआ है। जब विवाह करके अमर सिंह लौट रहा था तो रास्ते में रेगिस्तान पड़ता था। उस रेगिस्तान में उसे एक मुसलमान सज्जन से भेंट हो गई। वे सज्जन बड़े पिपासित थे, पानी के बिना व्याकुल हो रहे थे। वे अमर सिंह के पास आकर बोले कि मैं जल के लिए व्याकुल हूँ, जल पिलाओ। अमर सिंह ने उसे एक गिलास जल पिला दिया। मुसलमान सज्जन ने कहा कि आपने जो मुझे जल पिलाया है, इसके बदले मैं आपको अपना खून दूँगा। जब अमर सिंह किले से बाहर निकला, तब उस मुसलमान सज्जन ने उनकी रक्षा में लड़ते लड़ते अपने प्राण दे दिए। एक मुसलमान सज्जन ने अपना ईमान रखा, जैसा कहा वैसा किया। जब एक गिलास पानी पिलाने वाले पर एक सज्जन व्यक्ति अपने प्राण न्योछावर कर सकते हैं तो क्या हमने कभी सोचा है कि प्रभु ने हमारे लिए क्या क्या उपकार किए हैं? आज जाड़ा लगता है तो विविध प्रकार के कपड़े ओढ़ते हैं, घर में हीटर लगाते हैं, आग तापते हैं, गर्मी का समय आता है तो हाथ पंखा, बिजली पंखा, कूलर इत्यादि उपयोग करते हैं। जरा सोचिए, जिस दिन हम अपने माता के गर्भ में थे, वहाँ कौन सा कूलर था, कौन सा हीटर था, किस तरह खाए, किस तरह सोए, एक बूंद पानी से बढ़ते बढ़ते सुंदर शरीर बन आया। नौ दस माह मास माँ के पेट में रहे, वहाँ किससे, किसने हमारी प्राण रक्षा की, वहाँ प्रभु ने हमारी रक्षा की। जब जन्म लेकर संसार में आए तो हमारे मुँह में एक भी दांत नहीं था। उस समय हमारे परम कृपालु प्रभु ने हमारे लिए कितनी अच्छी व्यवस्था की। अपनी माँ के शरीर में ही दूध की व्यवस्था कर दी और दूध भी ऐसा कि जो कभी ठंडा नहीं होता कि उसे गर्म करना पड़े या वह या वह दूध इतना गर्म भी नहीं होता कि उसे ठंडा करना पड़े।
वह दूध कभी कमता नहीं, कभी जमता नहीं, कभी घटता नहीं, कभी फटता नहीं। बच्चा जितना दूध पीना चाहे मन भर पी ले। महात्मा गांधी ने लिखा है कि माता के शरीर में इतना दूध है कि बच्चा अगर सब दूध पी ले तो जीवन भर उसे दूध, दही, घी, मक्खन खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आश्चर्य की बात है कि बच्चा सब दूध पी नहीं पाता है, क्योंकि उसका हिस्सेदार दूसरा बच्चा जन्म लेकर खड़ा हो जाता है। जब मुंह में दांत हुआ तब अन्न, फल, मेवा, कंद नाना जाति के हैं रचे जिसने हमारे लिए, हमारे ही लिए सब भांति के। जिस प्रभु ने इतने प्रकार के सब कुछ दिए हैं, उनके लिए हम क्या करते हैं? उपकारी के प्रति हमारा भी कुछ कर्तव्य होता है। प्रभु का उपकार हम कुछ नहीं कर सकते हैं तो कम से कम उनका नाम तो लें और उनका गुणगान भी नहीं करें तो हमसे बढ़कर कृतज्ञ और कौन होगा। स्वामी दयानंद जी ने लिखा है, प्रत्येक मानव का कर्तव्य है कि वे प्रत्येक दिन स्तुति, प्रार्थना, उपासना नहीं करता है, वह पशु के समान है। स्तुति से क्या होता है? ईश्वर की महिमा जानी जाती है। किन्हीं की महिमा विशेषता जानने पर ही उनके प्रति आकर्षण होता है और किन्हीं की निंदा सुनने पर उनके प्रति घृणा होती है। प्रभु की हम लोग बड़ाई करते हैं, यशोगान करते हैं, उससे प्रभु की ओर हमारा आकर्षण होता है। जाने बिनु न होय परतीति, बिनु परतीति होय नहीं प्रीति, प्रीति बिना नहीं भगति दृढ़ाई, जिमी खगेश जल के चिकनाई। कौन अच्छा है और कौन बुरा है, जब तक नहीं जानते हैं तब तक उसके प्रति जैसा व्यवहार होना चाहिए नहीं कर पाते हैं। कुछ दिन पहले सत्संग कार्यक्रम से मैं बोकारो गया था, गया हुआ था। सत्संग के पश्चात टहलने के लिए निकला। साथ में डीएसपी साहब थे। वहाँ एक जवाहर जैविक उद्यान है, वहीं टहलने के लिए जाने का विचार हुआ। वहाँ का नियम था कि संध्या पाँच बजे के बाद भीतर किसी को प्रवेश करने नहीं दिया जाता था। हम लोग जब तक वहाँ पहुँचे तो गेट बंद हो चुका था। पहले तो दरवान ने गेट खोलना नहीं चाहा, पर जब डीएसपी साहब ने अपना परिचय दिया तो उसने गेट खोल दिया और घुमाने के लिए एक आदमी साथ कर दिया। जब तक नहीं जानते थे तो कहने लगे कि प्रवेश निषेध है और परिचय मिलने पर सलामी बजाने लगे। हम लोग प्रातः काल इस स्तुति के बाद संत स्तुति करते हैं। संत स्तुति क्यों करते हैं? इसलिए कि भगवान श्री राम ने अपने से विशेष संत को बतलाया है। सातम सम मोही मैं जग देखा, मोते अधिक संत करी लेखा। दूसरी बात यह है कि परमात्मा यहाँ आकर हम लोगों को उपदेश नहीं देते हैं, संत लोग ही आकर उपदेश देते हैं और रास्ता बतलाते हैं। हरदम प्रभु रहे संग, कबहू भव दुख न टरे, भव दुख गुरु दे टारी, सकल जय जयति करे। जब से सृष्टि हुई तब से हम हैं, लेकिन प्रभु ने कभी नहीं कहा कि हम तुम्हारे अंदर छिपे हुए हैं, तुम मुझे देख लो और तुम्हारा बेड़ा पार है। <clears throat> रामचरितमानस में लिखा है, मोरे मन प्रभु अश विश्वासा, राम ते अधिक राम कर दासा। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि मेरे विचार में तो यही आता है कि राम से अधिक राम के दास होते हैं। कैसे? कहा तो राम और कहा राम का दास, उपमान प्रमाण द्वारा बतलाते हैं। <clears throat> राम सिंधु घन सज्जन धीरा, चंदन तरु हरि संत समीरा। राम अर्थात परमात्मा समुद्र के समान है, कहीं आते जाते नहीं है। सर्व ईश्वर सर्वत्र हैं, अस्थिर हैं, जो सब जगह है ही, तो उनका आना जाना कहाँ होगा। वे स्वरूपतः अनंत हैं, उनका कहीं आना जाना संभव नहीं। आना जाना तो माया का होता है। संत कबीर साहब की वाणी में है, आवे जाए सो माया साधो, आवे जाए सो माया है, प्रतिपाल काल नहीं वाको, ना कहीं गया न आया। अगर कोई समुद्र में यात्रा करे, पानी साथ नहीं ले जाए, तो वह पानी के बिना प्यासा मर जाएगा। समुद्र गहरा है, फिर भी पानी खाड़ा है, इसलिए अपेय है। संत कबीर साहब ने कहा, पानी बीच मीन प्यासी, मोहि सुनी सुनी आवत हासी। जैसे समुद्र के जल से हमारी खेती पटती नहीं, उसे समुद्र जल से वाष्प उठता है और उससे बादल बनता है। वह बादल घूम घूम कर संसार में वर्षा करता है और खेती पटती है। वह शुद्ध जल डिस्टिल्ड वाटर की तरह स्वच्छ होता है। वह जल समुद्र से ही निकला हुआ है, पर जब उसमें खड़ापन नहीं, मीठापन आ जाता है।
उसी तरह परमात्मा का जो ज्ञान खाड़ा है, उसको संत लोग मीठा बनाकर बरसाते फिरते हैं, जिससे हमारे प्राण बचते हैं, हम लोग सुख शांति प्राप्त करते हैं। जिस तरह समुद्र से वाष्प उठता है तो वह वर्षा करके हमारा कल्याण करता है, लेकिन समुद्र कल्याण नहीं करता। उसी तरह पर परमात्मा से निकले हुए संत हैं, वे हमारा कल्याण करते हैं, लेकिन परमात्मा हमारे अंग संग रहने पर भी हमसे हमारे कल्याण की बात कभी नहीं करते। चंदन का वृक्ष एक जगह स्थिर है, उसमें सुगंध है। अगर हवा नहीं हो तो हमको उसकी सुगंध नहीं मिलेगी। उसी तरह ईश्वर है, उसकी महिमा विभूति भरपूर है, लेकिन जब तक संत रूप हवा नहीं है तब तक उसके लाभ से हम वंचित रहेंगे। उस लाभ से लाभान, लाभान्वित कराने वाले संत ही होते हैं। यों तो कहा गया है, संत भगवंत अंतर निरंतर नहीं, किमपि मति विमल कह दास तुलसी। लेकिन कुछ ऐसी बात है जिससे कि संत भगवंत से विशेष जाने जाते हैं। कैसे? अयोध्या में एक संत हुए पलटू दास जी, उन्होंने कहा, बड़ा होए ते ही पूजिए, संतन किया विचार, संतन किया विचार, ज्ञान का दीपक लिन्हा, देवता तैतीस कोट नजर में सबको चिन्हा, सबका खंडन किया, खोजी के तीन निकारा, तीनों में दुई सही, मुक्ति का एक ही द्वारा, हरि को लिया निकारी, बोहरी तीन मंत्र विचारा, हरि है गुण के बीच, संत है गुण से न्यारा, पलटू प्रथम संत जन, दूजे हैं करतार, बड़ा होए ते ही पूजिए, संतन किया विचार। आपने सीताराम का, राधा कृष्ण का अथवा शिव पार्वती का चित्र देखा होगा। कहीं कहीं यह चित्र ओम से घिरा हुआ रहता है। ओम अर्थात वे तीनों गुणों के घेरे में भगवान रहते हैं। अभी इस घेरे के फेरे से निकले नहीं हैं, इन्हीं में डेरा डाले हुए हैं। इसलिए पलटू साहब ने कहा है, हरि हैं गुण के बीच, संत हैं गुण से ते न्यारा। संतों की अंतिम साधना होती है, इन तीन गुणों से परे की होती है। इसलिए संत कबीर साहब ने कहा, सरगुण की सेवा करो, निर्गुण का करो ज्ञान, निर्गुण सरगुण के परे तहां हमारा ध्यान। गुरु नानक देव जी क्या कहते हैं, यह भी देखिए। निर्गुण सगुन त्रयगुण ते दूरी, रहा अलिप्त नानक भरपूरी। श्रीमद् भागवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने बतलाया कि एक है क्षर पुरुष, दूसरा है अक्षर पुरुष, और इन दोनों के पड़े हैं पुरुषोत्तम। उसको भी जानना चाहिए। हमारे गुरुदेव के वचन में है है निर्गुण शगुन ब्रह्म दो अंश जाको, क्षमता न पाता कोई भी है ताको, जो है परम पुरुष सबको आधारा, सोई पीवे प्यारा, सोई पीवे प्यारा। सत्संग के आरंभ में पहले संत की स्तुति करते हैं, उसके बाद सदगुरु की स्तुति करते हैं। ऐसा क्यों? इसलिए कि संतों का ज्ञान सामूहिक ज्ञान होता है। उन्हीं संतों में से कोई हमारे गुरु होते हैं जो व्यक्तिगत रूप से हमें शिक्षा एवं दीक्षा देते हैं। सैद्धांतिक रूप से बताने वाले संत होते हैं और व्यवहारिक रूप से बतलाने वाले गुरु होते हैं। इसलिए कि संतों में जो गुरु होते हैं, उनकी भी स्तुति हम लोग करते हैं। गुरु की योग्यता सबसे बढ़कर होती है। वाल्मीकि जी तो भगवान श्री राम से यहाँ तक कहते हैं कि तुमते अधिक गुरु ही जिय जाने, सकल भाव सेवई सनमानी। हे राम, तुमसे अधिक गुरु को जानते हैं। हे राम, जो तुमसे अधिक गुरु को जानते हैं, उनके हृदय में आप निवास कीजिए। जब रावण का संहार कर विभीषण को लंका का राज देकर भगवान श्री राम अयोध्या आते, आ जाते हैं तो अपनी माता जी के श्री चरणों में प्रणाम करते हैं। माता जी अपनी बाहों में भरकर उनको अपनी गोद में बैठा लेती हैं और पूछती हैं कि बेटा, राक्षस तो बड़े दुर्दांत होते हैं, उसमें भी उसके अधिपति रावण, उसके डर से तो तीनों लोग कांपते हैं थे। तुमने उस दुर्दांत रावण का संहार कैसे किया? तो भगवान श्री राम उत्तर देते हैं, गुरु वशिष्ठ कुल पूज्य हमारे, तिनकी कृपा दनुज रण मारे। देखिए गुरु का क्या स्थान होता है, इसीलिए हम लोग गुरु की स्तुति करते हैं, लेकिन गुरु होना चाहिए, गोरु नहीं। गुरु नाम है ज्ञान का, शिष्य सीख ले सोए, ज्ञान मर्याद जाने बिना गुरु और शिष्य न कोय। जिसे ज्ञान से मोक्ष होता है, उसे ज्ञान के दाता को गुरु कहते हैं। उसे जो उसे ज्ञान दान में समर्थ नहीं है, ऐसे गुरु को छोड़ देना चाहिए। महाभारत तो स्पष्ट कहता है, गर्वित कार्य अकार्य नहीं, जानत चलत कुपंथ, ऐसे गुरु कह त्यागिए, यही कहत शुभ ग्रंथ। जो सच्चे सदगुरु हैं, उनकी स्तुति करनी चाहिए। स्तुति के बाद है प्रार्थना। प्रार्थना कहते हैं विनय पूर्वक कुछ मांग लेना। हम लोगों के वैदिक धर्म में प्रार्थना कहते हैं, कोई उसे प्रेयर कहते हैं, कोई नवाज़ कहते हैं, लेकिन भाव एक ही है। ऐसा कोई हृदय नहीं जिसमें कुछ मांग नहीं है। तुलसी साहब ने कहा है, एक दिल लाखों तमन्ना, उस पे और ज़्यादा हविष, फिर ठिकाना है कहाँ उसको बिठाने के लिए। कितनी मांगे हैं, ठिकाना नहीं, लेकिन मांगो तो किससे और क्या मांगो, यह भी समझ लेना आवश्यक है। जो स्वयं माँगता फिरता है उससे क्या मांगो? मांगो तो उससे मांगो जो सर्वदाता है। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, मोर दास कहाई अराशा, मोर दास कहाई नर आशा, करही तो कहो कहा विश्वासा। दास तो मेरा भगवान का कहलाते हो और भरोसा दुनिया का करते हो, फिर मेरे ऊपर क्या विश्वास रहा? मांगो तो प्रभु से मांगो। संत सुंदरदास जी ने कहा है, जो दस बीस पचास भय शत, होई हज़ार तु लाख मांगेगी, कोटि अरब खरब असंख्य, धरापति होने की चाह जगेगी, स्वर्ग पताल को राज करो, तृष्णा अधिकी अति आग लगेगी, सुंदर एक संतोष बिना सठ, तेरी तो आग कभी न बुझेगी। यह आग कब बुझेगी? तो गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, बिनु संतोष न काम न शाही, काम अछत सुख सपने हो नाही, राम भजन बिनु <coughs> मिटहिन की कामा, थल विहीन तरु कबहु की जामा। ईश्वर भजन करने में ही कामनाओं का अंत होता है। कबीर साहब कहते हैं कि कुछ भी अस्थिर रहने वाला नहीं है, क्या मांगा जाए? क्या मांगो कछु थिर न रहाई, देखत नयन चलियो जग जाई। किसी ने कहा, बाल बच्चे ही मांग लो। कबीर साहब कहते हैं, एक लाख पूत सवा लाख नाती, जा रावण घर दिया न बाती। भगवान बुद्ध की एक शिष्या थी विशाखा। उसने उस जमाने में भगवान बुद्ध के प्रचार में सत्ताईस करोड़ स्वर्ण मुद्राएँ खर्च की थी। उसका पोता मर गया। वह भीगे वस्त्र में रोते रोते भगवान बुद्ध के पास आ गई। भगवान बुद्ध पूछते हैं, विशाखे, तुमको क्या हुआ? विशाखा कहती है, भगवान, मात्र एक पोता था, वह भी संसार से चल बसा। भगवान बुद्ध पूछते हैं, विशाखा, इस बस्ती में कितने लोग रहते हैं? वह बतलाती हैं कि इस बस्ती में तो बहुत लोग रहते हैं। भगवान बुद्ध कहते हैं, अगर तुमको इतने पोते दे दूं तो खुश हो जाएगी। विशाखा कहती है, भगवान, तब तो खुशी का ठिकाना ही क्या। पुनः भगवान बुद्ध कहते हैं, क्या इस नगर में कोई मरते भी हैं? उसने उत्तर दिया, भगवान, जहाँ इतनी बड़ी आबादी है, वहां तो दो चार लोग रोज मरते ही रहते हैं। भगवान बुद्ध कहते हैं, विशाखा, अगर तुमको इतने पोते हो जाएं और दो चार प्रत्येक दिन मरते रहें तो क्या तुम्हारी भीगी सारी कभी सूखेगी? विशाखा गंभीर हो गई और कहने लगी, भगवान, मैं अब समझ गई, मुझे कुछ नहीं चाहिए। कबीर साहब से प्रश्न किया गया कि कुछ सोना चांदी ही मांग लिया जाए। तब उन्होंने कहा, सोने का महल रुपए का छाजा, छोरी चले नगरी के राजा। किसी शायर ने बड़ा ही अच्छा कहा है, मांगो उसी से जो दे दे खुशी से, कहो उसी से जो कहे न किसी से। इस विषय पर गोस्वामी तुलसीदास जी अंतिम निर्णय देते हुए कहते हैं, जग जांचिए काहू न जांचिए जो, जग जान की जान ही जांचिए जी। जे ही जाचत जाचकता जड़ी जाए, जो जारत जोर जहान जहां नहीं जी। अगर कुछ मांगना ही है तो प्रभु राम से मांगो, कुछ ऐसा मांगो कि तुम्हारी सारी मांग समाप्त हो जाए, फिर कुछ मांगना न पड़े। जो अनित्य है वह मांग कर क्या करोगे, इसलिए नित्य वस्तु को मांगो, अर्थात प्रभु से प्रभु को ही मांगो। स्तुति प्रार्थना के बाद है उपासना, उप जोर आसन, अर्थात प्रभु के समीप आसन। उपासना में भी पहले स्थूल उपासना है, फिर सूक्ष्म, सूक्ष्मतर और सूक्ष्मतम उपासना है। इसी क्रम में पहले मानस जप और मानस ध्यान बतलाया जाता है, फिर दृष्टि योग और नादानुसंधान की क्रिया है। सच्चे सदगुरु से उपासना की क्रिया सीखकर पंच पापों, झूठ, चोरी, नशा, हिंसा और व्यभिचार से बचते हुए जो नित्य नियमित रूप से अभ्यास करते हैं, वे परमात्मा से मिलकर एक मेक हो जाते हैं। उनका आवागमन का चक्र छूट जाता है और वे सुख शांति लाभ करते हैं। यही संत मत का सार है। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन खगड़िया में दिनांक ग्यारह दो उन्नीस सौ ईस्वी को मास-ध्यान-साधना के अवसर पर आयोजित सत्संग में हुआ था। शान्ति-संदेश, जुलाई 2006 ईस्वी। श्री सदगुरु महाराज की जय।